फाइनली JEE Advanced का brochure आ चुका है, जिसका सभी को बेसब्री से इंतज़ार था। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JEE Advanced के 2021 के चेंजेस के बारे में, इसके अलावा मेंस कब होगा और जामिया, AMU और UPCET के एडमिशन्स के बारे में। नमस्कार, मैं हूं हिमांशु चौरसिया और आज का वीडियो शुरू करते हैं JEE Advanced के brochure के। इस बार के JEE Advanced के brochure में कई सारे चेंजेस देखने को मिले हैं, जैसे कि जो स्टूडेंट पिछली बार किसी भी कारणवश JEE Advanced नहीं दे पाए थे, वो इस बार बिना मेंस क्लियर किए एडवांस दे सकते हैं। कोट एंड कोट उनका पिछला JEE Mains क्लियर होना चाहिए। दूसरी बात बात करते हैं हम लोग फीमेल KOTA की। अभी तक फीमेल KOTA 20% हुआ करता था आईआईटीज़ में, बट अब की बार गवर्नमेंट ने ऐसा कहा है कि आपको ज़रूरी नहीं है 20% KOTA रखना है। इस बार ये फ्रीडम आईआईटीज़ को दिया गया कि वो अपने हिसाब से Girls Quota डिसाइड कर सकते हैं। तीसरी बात, हम बोर्ड exam के बारे में बात करते हैं। अभी तक ये था कि भाई 75% मार्क्स लेके आने हैं तभी आप IIT NIT में जा सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं जा सकते। बट अभी अच्छी खबर है कि आपको बस exam पास करना है। फिर से कोट अनकोट ये खबर सिर्फ इस साल के लिए है, आगे होगा या नहीं होगा ये पूरी तरह से भगवान भरोसे है। अब हम बात करते हैं JEE Mains के पेंडिंग exam के बारे में। सूत्रों के अनुसार पता चला है कि जो JEE Mains का पेंडिंग exam है वो जुलाई लास्ट या अगस्त स्टार्टिंग में हो सकता है, जिसके कारण जो JEE Advanced का exam था वो लगभग लगभग सितंबर या उसके बाद होगा। और अच्छी खबर ये है कि आपके पास प्रिपरेशन से मेरे को ये याद आया कि जो इस साल का JEE Advanced है वो IIT Kharagpur करवा रहा है, और IIT Kharagpur अपने लेंदी एग्जाम्स के लिए पहले से ही काफ़ी मशहूर है। अब हम बात करेंगे उन ENGINEERING EXAMS के बारे में जिनकी डेट्स रिलीज़ हो चुकी हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY की। ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY या AMU का रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है, जो आप उनकी साइट पर जाके कर सकते हैं। अलग-अलग कोर्सेज की लास्ट डेट अलग-अलग हैं, लेकिन हमारा सजेशन ये है कि आप AMU के लिए 8 जुलाई से पहले अप्लाई कर दें। उसके अलावा हम बात करना चाहेंगे JAMIAL MILIA ISLAMIA के बारे में, जिसकी रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 30 जून है, जो कि जल्दी आने वाली है। अगर आप जामिया में एडमिशन लेना चाहते हैं और आपने अभी तक एंट्रेंस, अ, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आज ही कर दें। लास्ट में हम बात करेंगे UPCET के बारे में। तो विद्यार्थी जो अभी तक UPSEE से AKTU में एडमिशन लेते रहे हैं, वो अब से UPCET जो कि NTA करवाने वाला है, यानी कि उत्तर प्रदेश कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट के माध्यम से AKTU में एडमिशन्स लेंगे। वैसे इसकी लास्ट डेट 6 जुलाई को बोला गया है, जो कि पहले 20 जून हुआ करती। आज के इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। सभी रजिस्ट्रेशन लिंक्स हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दी गई हैं, आप उन पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। Thank you, all the best.